तो आज हम देख रहे हैं कि सेल टैक्स का जो असाइनमेंट था हमारा, कि I think so ये वाला असाइनमेंट था कि calculate tax on different level using if condition, और सेल टैक्स लगाना है टोटल अगर उसका अमाउंट आ रहा है 5000 तो उस पर 15% और 20% तो फिर इतना, और फिर 50% पे इतना टैक्स, एंड इसके अलावा जो भी आगे जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जाने के बाद हमने इस चीज़ को कुछ इस तरह से देखा। तो यहाँ पे डबल प्राइस, यहाँ पे हमने एक वैल्यू डाल रखी है और उसको मैं सेव एज कर रहा हूँ और क्लास 9 के नाम से सेव कर देते हैं टैक्स कैलकुलेशन। ठीक है, और इसको इस तरह से लगा देते हैं। अब यहाँ पर हमने जाके देखा double price, quantity, total, discount. तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसका जो चेंज है कर लेते हैं, इसमें ज़ीरो कर देते हैं और इसको हम एक इनपुट पे ले आते हैं, टोटल भी ज़ीरो कर देते हैं और डिस्काउंट भी इसका ज़ीरो कर देते हैं। ठीक है, तो इसको थोड़ा एक इनपुट मोड पे ले आते हैं। प्रोग्राम का आउटपुट सिंपल है कि यहाँ पे यूनिट प्राइस के आगे प्राइस दिखा रहा है, क्वांटिटी के आगे क्वांटिटी दिखा रहा है और टोटल इस तरह से बना रहा है, जबकि टोटल अमाउंट के आगे टोटल दिखा रहा है, डिस्काउंट के आगे डिस्काउंट दिखा रहा है और इस तरह से मामला बता रहा है। हाँ ठीक। तो आगे देखते हैं इस चीज़ को कि हमने क्या करना है। सिमिलरली अब थोड़ा सा जब इसको इनपुट मोड पे लेकर आएंगे तो ये आउटपुट तो ऑलरेडी बना हुआ है, तो यहाँ पे बिलिंग ऐप है, यहाँ पे न्यू लाइन आ रहा है, तो यहाँ पर हम कर देते हैं इसको सी आउट लेस this. तो यहाँ पे कहेंगे एंटर प्राइस, यहाँ पर जाके हम लिख देते हैं एंटर प्राइस। जब वो प्राइस लिखेगा तो उसके आगे इनपुट लेना है, तो उसके आगे हम दोबारा से सेमीकोलन लगा के एक सी इन स्टेटमेंट ले लेते हैं क्योंकि इसका इनपुट है। ठीक है, इनपुट है इसका, तो यहाँ पर प्राइस वाले वेरिएबल के अंदर इनपुट ले लेंगे। यहाँ पर डाला हमने इसका प्राइस को यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद यहाँ से हमने दोनों को कॉपी कर लिया, फिर then paste कर दिया, एंटर क्वांटिटी लिख देंगे यहाँ पे क्वांटिटी, तो फिर यहाँ पर आ गया और क्वांटिटी वाले वेरिएबल का इनपुट हमने यहाँ से यहाँ पे लेके इसको सेट कर देना। ठीक है, और ये दोनों का अलग अलग लेना है इसलिए क्योंकि हमने दोनों का लिखा, वरना अगर एक साथ लेना हो तो दोनों एक साथ लिख देते हैं। बाकी तो हमारा आउटपुट बैठे ही सेट हुआ हुआ है। अगर फिर भी हम यहाँ पे एक जो है एंड लाइन दो ऐड कर देते हैं तो ये हम देखते हैं आउट प्रोग्राम हमारा किस तरह काम कर रहा है। तो प्राइस डालना है 200 और क्वांटिटी डालना है 10, तो यूनिट प्राइस आ रहा है 200, क्वांटिटी आ रही है 10, टोटल अमाउंट बन रहा है 2000। ठीक है, और नेट अमाउंट में 2000 आ रहा है। अब यहाँ पे हमारी स्टोरी शुरू होती है कि टैक्स इस पे लगाना है, तो यूजर को पहले इन्फॉर्म करना है कि टैक्स के लेवल्स क्या हैं। ठीक है, टैक्स के लेवल्स क्या हैं और कौन से लेवल पे वो फॉल डाउन करेगा। तो हमने आउटपुट कुछ इस तरह से बताना है कि टैक्स जो लेवल हैं वो आपके इस तरीके से होगा कि हम उसको कहाँ पे यूज़र को इन्फॉर्म करेंगे। हम प्रोग्राम के एंड पे उसको इन्फॉर्म कर देते हैं यूज़र को कि भाई हमारा टैक्स का जो लेवल है वो ये है। सी आउट कर दिया, एंड लाइन लगाया यहाँ पे, और यहाँ पे हमने वो जो टैक्स का पूरा बना रखा है ये यहाँ पे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और उसको उठा के यहाँ ले आते हैं। तो सेल टैक्स को यहाँ से ले लेते हैं और यहाँ पर इसको हम पेस्ट कर देते हैं। तो सेल टैक्स यहाँ पर आ गया और इस सबको सी आउट करके लेस देन करके यहाँ पे डबल कोट्स में डालते हैं और यहाँ से ले जाके डबल कोट को हम यहाँ पर ओवर कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से, और ये सारा मामला इसके अंदर आना चाहिए। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे सेमीकॉलन लगाते हैं तो इस तरह से आ गया। अब इसको एक ही लाइन पे लेने के लिए हमने यहाँ पर जो है इस तरीके से सेल टैक्स आ गया इसके अंदर, और I think so next line पे कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है। तो उसके आगे सेल टैक्स ले लिया, सेल टैक्स के नीचे एक न्यू लाइन देनी है, न्यू लाइन ले लिया और इसके आगे कॉलन भी लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पर फिर ये वाली लाइन ले लेनी है, तो ये लाइन आ गई यहाँ पर, और इसके बाद भी एक न्यू लाइन लगा देनी है, और फिर उसके बाद यहाँ पर एक न्यू लाइन के बाद एक टैब भी लगा देते हैं, और यहाँ पर भी एक न्यू लाइन के बाद एक टैब लगा देते हैं और उसको इस तरह से आगे ले लेते हैं, और यहाँ से भी आगे लेके एक न्यू लाइन और एक टैब लगा देते हैं और उसको भी आगे ले लेते हैं, ठीक है। तो ये इसको भी आप ऊपर ले लेते हैं, स्टेटमेंट टर्मिनेटर भी आ गया। आउटपुट देखते हैं किस तरह का आ रहा है। एंटरप्राइज 200 और then 10, और यहाँ पे आ गया सेल टैक्स का लेवल आया, ठीक है। तो अब यूज़र को आइडिया रहेगा कि मेरा जो सेल टैक्स है वो किस तरह से अप्लाई होगा। अब यहाँ पे सेल टैक्स लगा हुआ है कि टोटल अगर ग्रेटर देन है इक्वल है 5000 से तो 15% लगेगा, और 20,000 से है तो 20% लगना है, और अगर 50,000 से तो ऐसे लगना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम पहले कोड आपको करके बताते हैं if condition से, फिर उसको इफ और एल्स if के जरिए आपको कोड करके बताएंगे, ठीक है ना, ताकि आपको दोनों का वेरिएशन भी समझ में आ जाए। तो यहाँ पर हमने टैक्स लगाना है किस पॉइंट पर, देखें यहाँ पर डिस्काउंट के बाद, डिस्काउंट को फिलहाल हम नीचे ले जाते हैं, यहाँ पर ये मामला होने वाला है। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे पहले हम if total, ठीक है, total greater than equal to, सही है, ग्रेटर है इक्वल है 5000 से। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम आएगा कि अगर 5000 से नीचे जाएगा तो क्या करना है उसको, फिर वो एग्जेम्प्टेड होगा, उस पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कहा कि अगर टोटल की वैल्यू 5000 से बड़ी है या बराबर है एंड और टोटल की वैल्यू जो है लेस देन है 20,000 से, ठीक है, इस तरह से हमने इसको मेंशन करना है, या लेस देन है 20,000 से और बड़ी या बराबर है इसके, तो इस सूरत में क्या होना है, इस सूरत में हमने यहाँ पे बताना है क्या होना है भाई, टैक्स इस पे कैलकुलेट होगा 15%, तो टैक्स किस पे कैलकुलेट होना है, टोटल के ऊपर। तो यहाँ टोटल में हम एक फॉर्मूला पुट करेंगे, total into 15, okay, total is equal to total, अच्छा यहाँ पर टोटल है तो यहाँ पर हमें एक वेरिएबल और रिक्वायर्ड होगा। अगर हम फार्मूला लगाते हैं total is equal to assignment total multiply by 15 और डिवाइडेड बाय 100, तो ये इसका 15% कैलकुलेट होकर आके टोटल में आ जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा हम एक चेंज कर लेते हैं इस चीज़ को। यहाँ पर हमने एक वेरिएबल ऊपर डिस्कस डबल करके डिस्क्राइब कर देते हैं टैक्स के नाम का, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे आते हैं और यहाँ पर हम इसके अंदर जो है वैल्यू ले लेते हैं टैक्स के अंदर, सही। तो यहाँ पर जो भी कैलकुलेशन परफॉर्म होगी वो वैल्यू किसके अंदर चली जाएगी, टैक्स के अंदर चली जाएगी, मतलब 15% टैक्स कैलकुलेट होके इसमें आ जाएगा, ठीक। समझ में आ गई बात, क्लियर है। सेम इसी स्टेटमेंट को हम यहाँ से करेंगे कॉपी और यहाँ से लेंगे नीचे पेस्ट एंड then करेंगे पेस्ट। तीन दफ़ा कर दिया हमने, पहले इफ की कंडीशन के जरिए बना रहे थे। तो यहाँ पर आप लिख देंगे 20,000 और वहाँ पर हम कर देंगे लेस देन 50,000, ठीक है। और यहाँ पर हम अपना टैक्स बढ़ा के कितना कर देंगे, 20% कर देंगे। फिर यहाँ पर आ जाएंगे नीचे और फिर यहाँ पे कितना कर देंगे, 50,000। और उसके बाद यहाँ से इस कंडीशन को हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। इसके ऊपर जितना भी अमाउंट जाएगा वो इसी तरह से कैलकुलेट करेगा और इसको हम कर देंगे 30%, ठीक है, 30 है ना, यही है, ये लिखा था, ठीक, 30%। अब सबके कैलकुलेट होकर टैक्स इसमें आ जाएगा। अब फाइनली नीचे जाके हमने क्या करना है, अब हमें इसको डिस्काउंट से पहले ये स्टेटमेंट दिखा देते हैं, सपोज टू बी कॉपी। अच्छा, अब नेट अमाउंट हमारा यहाँ पे ऑलरेडी आउटपुट पे आ जाएगा, ठीक है। अब जो टैक्स है इसके ऊपर जो सेल टैक्स लग रहा है उसको हम यहाँ पे कॉपी करके स्टेटमेंट को यहाँ लगा देते हैं और यहाँ पर हम न्यू लाइन दिया हुआ है, हमने न्यू लाइन दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं सेल टैक्स, ठीक है। अब सेल टैक्स, सेल्स टैक्स, अच्छा अब यहाँ पे सेल टैक्स लिख देते हैं। तो यहाँ पर सेल टैक्स लिखने के बाद यहाँ पर आपका जो सेल टैक्स है वो कौन से वाले वेरिएबल में है, टैक्स वाले वेरिएबल में है, वो यहाँ पर डिस्क्राइब हो जाएगा, ठीक है। और सेकंड लाइन पर अब आपने क्या करना है, फिर एक स्टेटमेंट लिखनी है यहाँ पे टोटल के साथ total assignment total plus tax, ठीक है। ये स्टेटमेंट लिखने के बाद आपने अब यहाँ पे दिखाना क्या है, यहाँ से इसको कॉपी किया स्टेटमेंट को, यहाँ पे करके नीचे पेस्ट कर दिया एक प्रोसेस बना के और इंटर करके नीचे आ गए। यहाँ पर आपने दिखाया फिर टोटल अमाउंट विद टैक्स लिख देते हैं, ठीक है। तो इसके साथ टैक्स के साथ आ गया, तो यहाँ पर आप टोटल की वैल्यू को दोबारा से आउटपुट पे ले सकते हैं, ठीक है। डिस्काउंट का फिलहाल कोई फंक्शन नहीं है, रन करते हैं प्रोग्राम को, देखते हैं चला के आपका जो मामला है वो सही तरह हो पा रहा है नहीं। तो 200 इंटू 10 तो बना 2000, तो सेल टैक्स क्या हो गया उसका, 0 हो गया, और नेट अमाउंट क्या आ रहा है, 2000 आ रहा है, सही है ना। सेल टैक्स 0 है, नेट अमाउंट कितना आ रहा है, 2000 आ रहा है, सही, बिल्कुल सही आ रहा है आउटपुट। अब चलते हैं आगे, यहाँ से हमने रन किया इसका प्रोग्राम को, 2 4000 और क्वान्टिटी हो गई 10, तो कितना हो गया 4000। सेल टैक्स कितना लग गया उसके ऊपर, 8000 हो गया, हाँ, लेकिन यार ये ज़्यादा नहीं हो गया, 48,000 हो गया, ज़्यादा हो गया मेरे ख्याल है, इसमें कुछ इशू आ गया। 4,000 ठीक सही है ना, 4,000 इंटू 10 हो गया, 40,000 हो गया। 40,000 के ऊपर 15% टैक्स, 5,000 से ऊपर चला गया ना। 40,000 के ऊपर 15% टैक्स कैलकुलेट करके देखें कितना बन रहा है, 6,000 बन रहा है। और हमारा क्या आ रहा है, 2,000 का डिफरेंस आ गया इसके अंदर। ओके, तो देखते हैं कि क्या डिफरेंस आ रहा है। और ये जाके फिर बनना चाहिए था 48,000। यहाँ तो आंसर सही आ रहा है, लेकिन मुझे यहाँ देखना पड़ेगा कौन, अच्छा यहाँ पे मुझे देखना पड़ेगा कि यहाँ पर हमने क्या मिस्टेक किया है। तो हमने यहाँ पे कहा है if total greater than equal to 5,000 and total less than 20,000, तो टैक्स
सर हम 20 साइन कर रहे हैं इस चीज़ से, वो फिर लास्ट वाला तो टैक्स नहीं ले रहा,
कौन सा वाला,
तो वो लास्ट वाला टैक्स तो नहीं ले रहा सर।
मतलब वो 2,000 को दोबारा प्लस कर रहा है।
नहीं सर, वो तो
यहाँ पे हमने ऐसे लिखा टोटल जो भी वैल्यू है वो एडिशन कर रहा है उसके अंदर, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, थोड़ा सा चेंज कर देते हैं और यहाँ पर एक और वेरिएबल ले लेंगे जिसका नाम रख लेते हैं डबल और नेट अमाउंट के नाम से एक वेरिएबल ले लेते हैं, असाइनमेंट लगा देते हैं उसके ऊपर, कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर आके हमने जो आउटपुट बनाया था ये वाला, इसको यहाँ पे इस तरह से कर देते हैं, सही है। अब टोटल में टैक्स प्लस हो जाएगा और नेट अमाउंट में चला जाएगा। आउटपुट में यहाँ पर हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर रख के इधर भाई पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पर रन कर देते हैं। तो अब देखते हैं कि अब हमारा काम कैसे चल रहा है। 4000 एंटर 10, अभी भी 8000 ही आ रहा है, लेकिन नेट अमाउंट क्या हो गया, 4000 हो गया। प्रोग्राम लॉजिक में क्या मसला है? अच्छा एक मिनट, इस प्रोग्राम को ज़रा मैं इसके फोल्डर से चलाता हूँ, इसका वो मसला भी आ जाता है बाज़ औक़ात। 4000 into 10 40,000, net amount 40,000 आ रहा है, उसने प्लस ही नहीं किया, ठीक है। तो चले देखते हैं हमारे प्रोग्राम में क्या लॉजिकल एरर आ रहा है, एक दफ़ा फिर से स्टडी करने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने लिखा है कि टोटल में जो भी वैल्यू आ रही है, if total greater than equal to 5000 and total less than 20,000, तो 40,000 कौन सी कैटेगरी में फॉल कर रहा है पहले तो ये देखें। 40,000
4,000 to 20,000।
इस वाली कैटेगरी में फॉल कर रहा है ना।
20%
तो जब 40,000 का 20% कैलकुलेट करेंगे तो क्या आंसर आएगा? सही तो आ रहा है, पहले भी सही आ रहा था, ठीक है ना। कैलकुलेशन तो मुझे भी कंफ्यूज कर रहा। ठीक है, जब ये टैक्स इसमें आ रहा था तो हमने क्या किया, इसने टैक्स को असाइन करी ये वैल्यू, हम गए नीचे। अच्छा यहाँ पर भी देखिए गलती कर रखी है हमने, नहीं बल्कि यहाँ पे गलती क्या कर रखी है कि वहाँ पे क्या है ग्रेटर देन इक्वल टू 20,000 और लेस देन 50,000, और यहाँ पे कह रहे हैं total greater than equal to 50,000। अगर 50,000 पे आएगा, चलो अभी तो 50,000 पे आया नहीं था। फिर यहाँ पर आ गए टोटल को हमने प्लस किया टैक्स के साथ, तो वो 40,000 प्लस 8,000 हो गए 48,000, और नेट अमाउंट में हमने उसका वेरिएबल में आंसर ले लिया। सो सही आ रहा है आंसर हमारा, ठीक है ना, बार बार कंफ्यूज करा दिया। तो यहाँ पे क्लिक करके अब हम दूसरी वैल्यू डालते हैं, सपोज टू बी 50,000 और 5,000, और इसको क्वांटिटी में डालते हैं 10,000, तो ये चला गया 50,000 पर, और यहाँ पर अमाउंट बन गया इसका 50,000। नहीं, यहाँ पर 58,000 आना चाहिए ना, यहाँ पे 58,000 क्यों नहीं आ रहा, सवाल ही है। तो यहाँ पर भी इसको सेव करके हम यहाँ पर देखते हैं ज़रा इसको, यहाँ से एप्लीकेशन को चला के 4,000 10 था 10 48 नहीं आ रहा, सही है। तो अब यहाँ पर देखना है कि ये क्यों इसके अंदर प्लस नहीं हो पा रहा। देखो यहाँ पे टोटल में टोटल की वैल्यू आ रही है, टैक्स में टैक्स की वैल्यू आ रही है, सेल टैक्स 4,000 दिखा भी रहा है। फिर टोटल में जब इसको प्लस कर रहे हैं तो नेट अमाउंट में उसकी प्लस जाना चाहिए, फिर सी आउट में टोटल अमाउंट में नेट अमाउंट की वैल्यू फिर क्यों नहीं आ रही। ये तो कोई बड़ी बात भी नहीं लग रही, सही लिखा हुआ है कोड भी। टोटल प्लस टैक्स, टोटल को प्लस करो टैक्स के साथ और आंसर किसको दे दो, नेट अमाउंट को। नेट अमाउंट ऊपर हमने डिस्क्राइब किया है 0, तो नेट अमाउंट में आ क्यों रहा है ये। अच्छा चलो यहाँ पर दोबारा से पुराना वाला टोटल ही लिख के देखते हैं, तो उस पर अगर ये काम कर रहा है तो देखते हैं इसको कैसे कर रहा है काम। यहाँ से आ गए, हमने इसको दोबारा से प्रोग्राम को रन किया और यहाँ पे लिखा हमने 4010, तो अब आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, ठीक है ना। दोबारा से एंड करते हैं, प्रोग्राम को रन करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 5000 और 10, तो आंसर हमारा 60,000 आ रहा है, ठीक है। 30% टैक्स उस पर लग रहा है, ठीक है ना। अब थोड़ा सा ये भी मेंशन करना है यहाँ पे कि टैक्स के आगे ये भी दिखाए कि ये अभी 15% लगा है, 20% लगा है या 30% लिखा है, ये भी शो करना है तो कैसे करेंगे। देखिए उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, एक और वेरिएबल ले लेते हैं। जैसे हमने नेट अमाउंट लिया था, फिलहाल ये हमारे काम में नहीं आ रहा, तो यहाँ पे इस वेरिएबल को चेंज कर लेते हैं और यहाँ पर हम एक वेरिएबल ले लेते हैं टैक्स डी के नाम से, यानी कि टैक्स डिस्प्ले, और इनिशियल वैल्यूज की हम क्या कर देते हैं 0। हर एक पॉइंट पर हम जाके इसको जो है क्या करेंगे, टैक्स डी असाइनमेंट 15, ठीक है, समझ में आ रही है। सेम इसको असाइनमेंट्स को हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे और हर स्पेक्ट पर जाके इसको कर देंगे टैक्स डी 20 और यहाँ पे जाके टैक्स डी को यहाँ पे हम कर देंगे 30, ठीक है। अब आउटपुट में जहाँ पर आपने टैक्स दिखाया है तो टैक्स के आगे टोटल अमाउंट विद टैक्स आ रहा है, टैक्स क्या आ रहा है, सेल टैक्स, तो कितना परसेंट दिखाना है टैक्स, तो यहाँ पर आपने दिखाना कितना परसेंट है, तो यहाँ पर आप लगाएंगे लेस देन लेस देन, यहाँ डबल कोट्स लगाएंगे और यहाँ पे परसेंट का साइन लगाएंगे, फिर यहाँ पर आप लिखेंगे टैक्स डी, ठीक है, और फिर यहाँ पे परसेंट आ जाएगा, फिर यहाँ एक लेस देन लेस देन लगाएंगे, फिर यहाँ पर एक कॉलन लगाएंगे और ये आपके सामने अब शो कर देगा उसको। इस तरीके से रन करेंगे कोड को, तो यहाँ पर देखिए हमने 40,000 4,000 लिखा, 10 40,000 पे कितना परसेंट टैक्स लग रहा है, तो यूज़र समझ जाएगा कि मैं इससे अबव जा रहा हूँ, इसलिए यूज़र से मेरा जो है अमाउंट इस तरह से आ रहा है। सही है, समझ में आ गई बात ये? अच्छा।